भाई बिल्लो रुक जा
आज का अपडेट थोड़ा सैड नोट से शुरू है। बिल्लो जो है तीन दिन से गायब थी, अभी आई है तो इसकी आंख बहुत ज़्यादा बुरी तरह स्वोलन अप है।
रुक जा भाई बिल्लो बिल्लो।
इसकी शायद किसी से लड़ाई होगी, तो इस समय इसको ट्रामेडोल दिया है। अब इसके आगे की कार्रवाई डॉक्टर हिमांशु करेंगे। खैर, बिल्लो से हम सभी काफ़ी अटैच्ड हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रेसिंग है। दूसरी जो सैड न्यूज़ है, वो जो रात को सांप आया था वो नहीं बचा, वो तो खैर लेकिन हमें पता था क्योंकि वो आधा तो वैसे ही पैरालाइज था, तो we could tell कि उसकी स्पाइन जो है टूटी हुई है। ओह, टोफू और हनुमान जी की यहाँ अच्छी दोस्ती हो गई है। बाय the way, ये दोनों अभी हाल ही में आए हैं, मुन्ना कल ही आया है। मुन्ना की माँ नहीं है, मुन्ना को प्रियंका जी ने सिद्धबाड़ी से यहाँ भेजा है, मतलब हम लेके आए हैं इसको, उन्होंने देखा था इसको। तो होता क्या कि जैसे इसकी माँ प्रेग्नेंट हुई होगी तो उसको कोई दूध के लिए ले गया होगा या उसकी डेथ हो गई है, तो ये उसके लिए रो रहा था। अब आज इसकी एल्बर्ट पिंटो से दोस्ती हो गई है तो ये थोड़ा शांत हुआ है। एल्बर्ट पिंटो आपको याद होगा पहले भी यहाँ आ चुका है। इसके पैर में चोट थी, इसके पैर से लेके किसी ने इसके गले तक रस्सी बांध दी थी, जिससे इसका पैर जो है कट गया था बुरी तरह। तो ये हील होके वापस रिलीज कर दिया था हमने इसको। फिर इसका वही हुआ, किसी ने फिर से इसके पैर से लेके गले तक रस्सी बांध दी, इसका पैर और बुरी तरह जख्मी हो गया। अब ये जब ठीक हो जाएगा तो शायद हमें इसको अडॉप्ट ही करना पड़ेगा। चेस्ट जो है काफ़ी हद तक ठीक हो गया है, हमें बस ये देखना है कि इसका जो खुर है इतना स्ट्रांग हो गया है या नहीं कि बिना पट्टी के ये चल सकता है। फिर हमें देखना पड़ेगा हम इसका क्या करेंगे। अगेन ये भी छोटा है, पर हमारे पास मतलब गौशाला नहीं है जहां पे हम इसको अडॉप्ट कर सकें। चैंप पहले से बहुत बेहतर हालत में है, अब ये खाना वगैरह भी खाता है, ये हमसे बात भी करता है। एक बार इसका इन्फेक्शन क्लियर हो जाता है तो इसकी फिर से आ, इसकी फिर से नहीं सॉरी इसकी फिर पिनिंग होगी और इसको तो हम अपने साथ रख ही रहे हैं। देवयानी अगर आपको याद होगा तो देवयानी का एक प्लस्तर था और वो प्लस्तर अब फाइनली उतर गया है। तो when will we when will we be releasing her जो
She has a small wound from under the plaster where it rubbed a little, so once that's healed, she'll be ready to go.
तो जो इसका घाव जैसे ही ठीक हो जाएगा जो प्लस्तर के नीचे था, तो उसको भी हम रिलीज कर देंगे। बाय the way, इस हफ्ते जो रिलीज हुए हैं उसमें एक डग है जो डॉग था जो कल रिलीज हुआ है, और दुर्गा। ये फोटोग्राफ्स हम अपना friends of peepal farm group पे शेयर करते हैं। उस ग्रुप पे अगर आप भी कुछ जानवरों को खाना खिला रहे हैं, रेस्क्यू कर रहे हैं, आपने कोई जानवर अडॉप्ट किया, आपके कोई सवाल हैं, तो आप भी उस ग्रुप पे पोस्ट कर सकते हैं, friends of peepal farm. Okay, मैं आपको जो और नए रेस्क्यूज हैं उनसे मिलवाता हूं।
ये लुंगड़ू का कैनल है, कहाँ है लुंगड़ू? जो है मस्तपुर से है, इसको राजीव जी ने भेजा है। इसको कोन लगा रखा है तो ये इरिटेट हो रखा है। इसकी पालमपुर में सर्जरी हुई है। Can you help him out? मैं आपको इसके स्टिचेस दिखाता हूं। तो कोन हम इसलिए लगाते हैं ताकि अपने स्टिचेस वगैरह ना उतारें जब तक जो इसको बाहर ला रही है। मैं आपको तरबूज से मिलवाता हूं। तरबूज अब बहुत ज्यादा फ्रेंडली हो गया है। हे तरबूज, तो अब इसके कैनल में भी जाने से मुझे डर नहीं लगता। हे, कैसे हैं आप? तो अब तरबूज अपना बॉक्स लेता है। हाँ, चार कदम में ही अभी भी चलते हुए थक जाता है। ये बाय the way Baijnath से इसको विनय ठाकुर जी ने भेजा था, ये अबैंडन्ड पेट है। तो अब और ये इसकी अडॉप्शन भी लगभग लगभग अब कंफर्म्ड है। बाय the way Dolly का भी कोई पूछ रहे थे तो डॉली भी ऑलमोस्ट 90% अडॉप्टेड है। आ, okay, can I see his stitches on the other side? तो लुंगड़ू की पिनिंग वाली सर्जरी हुई है, ये इसके स्टिचेस हैं। तो ये स्टिचेस ना खोल दे इसलिए कोन लगाते हैं। ये बहुत ज्यादा फ्रेंडली है। अगर आप लोग भी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में हैं, हिमाचल में हैं, कहीं भी आप इसको अडॉप्ट करना चाहते हैं, बेसिकली जहां भी हम इंडिया में भेज सकते हैं डॉग्स हम भेज देते हैं। हमारे लिए दिल्ली भेजना आसान है, शिमला भेजना आसान है। उसके अलावा जो अगर आप कहीं और से अडॉप्ट करना चाहते हैं तो आपको आके अडॉप्ट करना होगा। मैं फिर भी ये कहूंगा कि आप अपने एरिया के आसपास से अडॉप्ट करें। हमारे यहाँ जो इस समय अप फॉर अडॉप्शन है उसमें एक ये है, ये चितकबरा है। चितकबरा को फ्रैक्चर है, इसको हितेश जी ने सनोरा से भेजा था। इसकी पिनिंग वाली सर्जरी हो गई। आप देख रहे हैं कि पीछे इसके प्लास्टर लगा हुआ है। तो एक बार ये हील हो जाता है तो हमें इसको रिलीज करना पड़ेगा, लेकिन अगर कोई इसको अडॉप्ट कर ले तो इसको एक हैप्पी एंडिंग, एक अच्छा घर मिल जाएगा। इसी तरह ये देवदास है, राइट? हे देवदास, देवदास आपको याद होगा जिसके लिए हमारी प्रोडक्ट्स टीम ने हुप आर्ट बेच के फंड रेजिंग करी थी। ये भी एक बार ठीक हो जाता है तो ये रिलीज होगा। सेम गुब्बारा, गुब्बारा देखिए कितना फ्रेंडली हो गया। मैंने आपको बताया था कि ये शुरू में बिल्कुल शट डाउन था और जैसे जैसे, अ, इसकी कंडीशन ठीक होगी, अब देखिए इसकी पूंछ हिल रही है। पर यही है, अब इनको रिलीज करने में हमें बहुत दुख होता है। तो अगर ये लोग अडॉप्ट हो जाएं, है ना, अगर आप इसी डिस्ट्रिक्ट में अगर आप इसको एज अ स्ट्रे पेट भी रख लें कि भाई अपने घर के बाहर आपने खाना रख लिया, अपने आंगन में इसको थोड़ी सी जगह दे दी, तो भी बहुत ज़्यादा मदद हो जाएगी। और जो एनिमल्स अडॉप्शन के लिए हैं उसमें रोली पोली है, पिंकी है, ये रहा, ये रहा पिंकी। पिंकी बहुत लोगों को लगता है फीमेल है, पर ये मेल है। इसका नाम पिंकी इसलिए क्योंकि ये इतना पिंक है। टोफू, ये टोफू ने भी बेटी जी से ना थोड़ी गंदी आदतें सीख ली हैं, अभी हर जगह घुसती है।
खैर ओके, ये देखिए इसने फिर से मुन्ना ने रोना शुरू कर दिया है। ओके, मैं आपको इनसे मिलवाता हूँ। मस्तराम जी हैं तो धर्मशाला से, पर मानसी जी जिन्होंने इसको रेस्क्यू किया है वो मस्तपुर रहती हैं, वो इसको अपने साथ ले गई थी और इसीलिए इसका नाम मस्तराम आप में से ही किसी ने सजेस्ट किया है। ये सबसे ज़्यादा रोता है और ये अडॉप्ट हो जाएगा तो इसकी ज़िंदगी बन जाएगी। ये रोली पोली है। रोली पोली की स्किन कंडीशन पहले से बहुत बेटर आपको देख, आप देख रहे होंगे कोई लाइस या फ्लीज आपको चलती हुई नहीं दिख रही। <laughs> ओके, और आ, झिलमिल जो एक बिल्ली थी, आ, आपसे आप एक second, can you open the door. मैंने आपको झिलमिल से मिलवाया था। झिलमिल को सोनिया जी ने यहाँ भेजा था। तो झिलमिल का प्रोग्नोसिस यही था कि उसका स्पाइनल फ्रैक्चर ठीक नहीं हो सकता एंड वो यूथनेजिया कैंडिडेट थी। वी स्टिल ट्राइड बट वो हम उसको नहीं बचा पाए। खैर, एक जो इंपॉर्टेंट बात है, हमने स्टरलाइजेशन शुरू कर दी है। हे जो, where is the, can you bring out the sterilization case from home guard? हमने स्टरलाइजेशन शुरू कर दी है। बरसातों में हम स्टरलाइजेशन कम कर रहे थे because incision heal होने में बहुत टाइम लगता है। स्टरलाइजेशन बहुत ज़रूरी है because एक स्टरलाइजेशन मतलब आपने बड़े सारे रेस्क्यू बचा दिए। ये हमारे यहाँ पास ही में होमगार्ड कैंप है और ये वहाँ से है। इसके दो बारी मैं लिटर्स देख चुका था और बड़ा ही बड़ा ही दुख होता था। अब ये फाइनली पकड़ में आई है और अब ये हमें को लिटर्स दिखने बंद हो जाएंगे। ओ बाय the way, इसने अपना कैनल भी खा लिया है। Did you see she ate her kennel?
Yes.
बताइए। खैर क्या ही हो सकता है। तरबूज से मैंने मिलवा दिया, एल्बर्ट पिंटो, ओके। और आ, मैंने आपको लुंगड़ू से भी लुंगड़ू से भी मिलवा दिया है। हाँ, लट्टू, लट्टू बहुत बेहतर है। लट्टू को शॉन जी ने कॉल किया था। अब देखिए इसका सींग टूटा हुआ था और अब काफी हद तक ये हील्ड है। ये बहुत ही जल्दी रिलीज हो जाएगा अनलेस कोई सेकेंडरी इंफेक्शन हो जाए। होता क्या है कि जब कोई डाउन काव आ जाती है ना, जिसको हम वैसे लेने से मना करते हैं, ओ नो, ये ये देखिए, ये अपनी माँ के लिए ना रो रहा है। इसको पाँच छः दस दिन लगेंगे एडजस्ट होने में। यही है, वैसे हम लोगों को ये आवाज़ सुनाई नहीं देती क्योंकि ये डेयरी कंपनियों के चार दीवारों में ये आवाज़ दब के रह जाती है। खैर, सॉरी, मैं थोड़ा, ये आवाज़ ही ऐसी है कि इससे बंदा विचलित हो ही जाता है। तो मैं लट्टू की बात कर रहा था। लट्टू का ये, लट्टू जैसे एनिमल्स का ये होता है जिनके ओपन वुंड्स होते हैं, इनको इन्फेक्शन का खतरा होता है, जैसे कोई डाउन काउ आ जाती है। हम मना करते हैं पर प्रशासन के पास भी कोई समाधान है नहीं। वो लोग हम पे रिलाय करते हैं, वो हमें कहते हैं कि भाई आप कुछ करिए। होता है यही, हमको पता होता है कि उस जानवर ने बचना है नहीं और उसके चक्कर में और भी जानवरों को इन्फेक्शन हो जाता है। तो ना तो वो धर्मशाला वाली गाय बची और आज एक शाहपुर से ऐसा ही बैल आ रहा है जिसका हम पहले ही कह चुके हैं कि उसको हम, ठीक है, हम पेन किलर्स पे रखेंगे, हम उसकी मौत आसान कर सकते हैं, सिर्फ ये कर सकते हैं। पर बाय the way, ये संजय जी हैं, ये पतीला लेके जा रहे हैं डॉग फूड के लिए। संजय भैया दिखाना पतीला ये। संजय जी रिस्पॉन्सिबल हैं कि कुत्तों को खाना अच्छा और न्यूट्रिशियस मिले। आजकल आप कद्दू डाल रहे हो खाने में, थैंक यू जी। तो वो शाहपुर से भी जो बैल आएगा उसकी हम मौत आसान कर देंगे, पर यही है कि सेकेंडरी इन्फेक्शन से हमारे एग्जिस्टिंग जानवरों को खतरा होता है, प्लस वो एक जगह लेगा और उस जगह में हम एक उस ऐसे जानवर की मदद कर सकते थे भाई जिसका इलाज संभव तो हो ना। आपको याद होगा बेगम, बेगम का पैर टूटा हुआ था, हील्ड है, गुड एज न्यू तो नहीं कहूंगा, पर फिर भी काम चलाऊ तो है ही। इंडिया में तो काम चलाऊ इज गुड इनफ। <laughs> थोड़ी सी इसकी बस स्किन हील होनी बची है। इस बेगम अडॉप्टेड जो बेगम दिल्ली जा रहा है।
Yes, he's going to Delhi.
मैंने आपको कहा जैसे कि, कि दिल्ली भेजना, शिमला भेजना, भाई जहां भी टैक्सी जा सकती हो वहां तक तो हम भेज सकते हैं as long as cost covered हो, पर जहां भी फ्लाइट का मामला आ जाता है फिर आप लोगों को इन्वॉल्व होना पड़ेगा। आप आइए यहाँ से अडॉप्ट करिए, पर बेहतर है कि आप अपने लोकल शेल्टर से अडॉप्ट करिए। अगर आपके यहाँ शेल्टर नहीं है तो गली में जो पपीज हैं उनको अडॉप्ट करिए। एक और मैं आपको बात बताऊंगा कि जैसे, अ, बहुत सारे लोग you know, they reach out to us कि उनको इस जानवर में मदद चाहिए, उस जानवर के लिए मदद चाहिए। हमारा एक ग्रुप है फ्रेंड्स ऑफ peepal farm, आप वहां पे पोस्ट करिए। ना सिर्फ आप वहां हेल्प के लिए पोस्ट कर सकते हैं, पर जो आप अच्छा काम कर रहे हैं आप वो भी पोस्ट कर सकते हैं। सॉरी एक सेकंड, साहिल तू बछड़े मूव कर रहा है, ठीक है। तो, अ, अ, आप जब कुछ भी अच्छा करते हैं, आप किसी, अ, एनिमल को खाना खिलाते हैं, आप किसी देसी डॉग को अडॉप्ट करते हैं, आप किसी काउ को रेस्क्यू करते हैं, तो वो आप पोस्ट करेंगे तो और लोग भी इंस्पायर होंगे, प्लस आप और लोगों को गाइड कर पाएंगे कि कैसे हो सकता है। जब तक हमारी ये कम्युनिटी एक दूसरे की हेल्प नहीं करेगी और हम एक संस्था पे डिपेंडेंट रहेंगे तो ये, तो हम ये काम स्केल पे नहीं कर पाएंगे। भोपू की बेटी आज तक पकड़ में नहीं आई है, पर इसका रोना बंद हो गया है। शायद ये लोग हमसे जल्दी एडजस्ट कर जाते हैं गम से, दे गिव इन इजीली, और शायद इसीलिए हमारे लिए आसान भी होता है इनके साथ मनचाहा व्यवहार करना। अब आप देखिए ना, ये दूध की वजह से ही तो इसकी ये हालत है, उसके बाद इसको अबैंडन कर दिया गया है।
खैर, इसके बाद जो अभी जो सारे बछड़े हैं ना, हम इनको आज एक सेपरेट एरिया में मूव कर रहे हैं, जहाँ पे हमारा मुर्गा रहता है, मटको। फिर मैं आपको एक बार ये मूव करें, मैं आपको सोनू से भी मिलवाता हूँ, सोनू भी रिलीज के लिए रेडी है। मैं एक्चुअली सोनू को, साहिल, मैं सोनू से मिलने जा रहा हूँ, तो जब वहाँ मूव करना है मूव कर दे, मैं वहीं मिलता हूँ तेरे को। ओ बाय the way, नवीन है, नवीन केले लेके आया है। ये सारे हमारी जो आफ्टरनून स्नैक है इसमें केले ही होते हैं। ओके, हे जो, लेट्स गो मीट सोनू।
In the front, you need to make sure everybody.
खैर, जब तक हम चल रहे हैं, मेरे पास एक मौका है आपसे बात करने का। हमने हाल ही में क्लीन मिल्क को लेके कुछ वीडियोस बनाए, तो कई लोगों का एक कंसर्न रहता है कि भाई अगर हम डेयरी करना बंद कर देंगे तो दूध की कीमतें गिर जाएंगी, उससे तो भाई आ, लोग गाय पालना बंद ही कर देंगे। देखिए, इसमें आपकी पालने की क्या परिभाषा है। अभी भी लोग गाय रख रहे हैं, है ना, इस्तेमाल कर रहे हैं और इस्तेमाल करके फेंक रहे हैं। इसको पालना नहीं कहते कि उसका बच्चा पैदा किया, उसको छोड़ दिया। सड़क पे गाय का बच्चा पैदा हुआ, गाय को दूध के लिए ले गए और मुन्ना जैसे यहाँ पे रो रहा है, इसको पालना नहीं कहते। बछड़ों को पैदा पैदा कर करके भूखा मार देना या कसाईयों को बेच देना, इसको पालना नहीं कहते। तो हर साल दूध के लिए हो रहा है, इससे अच्छा तो ये नहीं है कि हम प्लांट बेस्ड मिल्क पे धीरे धीरे स्विच करें और धीरे धीरे लोग गाय के साथ ऐसा अत्याचार करना बंद करें। और जिन लोगों ने असल में गाय प्रेम के लिए पाली हुई है वो तो पालते ही रहेंगे। तो मुझे लगता है कि हमें अपनी पालने की परिभाषा को ना थोड़ा उस पर हमें विचार करना चाहिए। Sorry, I think that is that gate closed? नहीं, खुला है। ओके। और मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं जब तक हम सोनू से मिलने जा रहे हैं। एक हम लोगों ने एक मुहिम छेड़ा हुआ है ह्यूमंस हेल्पिंग एनिमल्स करके। तो अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाते हैं peepal farm dot O R G slash H H A, तो वहां पे आप अपना पिन कोड डाल के एक जो आपके एरिया के आसपास के एनिमल लवर्स हैं उनसे कनेक्ट कर सकते हैं। आप दिलवर भैया क्या कर रहे हो? नमस्ते जी। आप क्या कर रहे हो?
काम कर रहे हैं।
क्या काम कर रहे हो?
जमीन।
नमस्ते। यहाँ पे हम बेसिकली क्या है, यहाँ पे हम थोड़ा सा जॉय उगाएंगे, क्योंकि जॉय को इंग्लिश में ओट्स कहते हैं। हम उसको ओट्स के लिए नहीं उगा रहे, हमें तो घास काट के इनका पेट भरना होता है। तो हम यहाँ पे ये कर रहे हैं। हमारे पास छोटे छोटे ऐसे पार्सल्स हैं लैंड के जहाँ पे हम पहले ही जैसे घास के लिए तैयारी कर लेते हैं, क्योंकि है क्या, क्योंकि जो गाँव में हमें लोगों ने ज़मीन मुफ्त में दे रखी है ताकि हम गाय के लिए घास उगा सकें, उसमें हमें सबके साथ ही चलना पड़ता है। तो कुछ महीने ऐसे होते हैं हमारे पास हरा चारा नहीं होता, तो वो महीने हम ऐसे काटते हैं कि हम अपने छोटे छोटे पार्सल में घास पहले ही उगा लें, या हमने हाथी घास उगा रखी है, हमने शहतूत उगा रखे हैं जिसे हम काट काट के गाय को खिलाते हैं। सॉरी, सोनू से मिलते हैं। बाय the way, Sonu से पहले ये देखिए डीजल, डीजल की पूंछ मेरे हिसाब से तो ठीक हो रखी है, इन लोगों ने जबरदस्ती रखा हुआ है इसको। Why are we not releasing Diesel?
I, he's not ready yet, I think, is what they were telling me before.
इनके अनुसार तो ये कभी I think कि ये रिलीज हो सकता है, पर खैर आपसी मतभेद हम लोगों के रहते ही हैं। Okay, can you show me Sonu's injury?
Sonu is in the back.
By the way Sundar यहाँ पे मूव्ड है, अब ये इन लोगों के साथ अपना खुश रहता है।
Sonu, what?
इसको इस समय क्यों बांधा हुआ है मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है। इसको बांध क्यों रखा है दौलत राम जी?
इसको सर इसलिए बांधते एक जगह रहता है, अगर वैसे छोटा रखते तो घूमता है तो इन लोगों के
ओके, अब चक्कर क्या है कि ये काउ शेड वैसे तो सुंदर खुला होना चाहिए, ये रेजिडेंट काउ शेड है, पर हमारे पास एनिमल्स इतने ज्यादा हैं कि रेजिडेंट काउ शेड में भी हमारे केसेस आ रखे हैं। अब अगर सुंदर खुला है तो ये इनसे टकराता है और फिर वो इससे लड़ पड़ते हैं। Okay,
Took me a second. Look how beautiful that is.
Sonu का खुर पूरी तरह ठीक हो गया है। सोनू को सोनू जी ने ही कॉल किया था और उन्हीं के नाम पे वो चाहते थे इसका नाम रखा जाए, और अब आज ये रिलीज हो जाएगा। Can you introduce?
One. He's looking really good.
oh, पहलवान का आपको याद होगा एक बंदे ने दरात मार दी थी। अभी तो ये रिलीज के लिए रेडी नहीं है, काफी टाइम लगता है। देखिए मारने में तो एक सेकंड लगता है, पर ठीक होने में तो बहुत टाइम लगता है। उसके बाद भी रिलीज होने के बाद कोई गारंटी नहीं है कि कब चोट लग जाए। Okay,
He's ready to go. We just castrated him and he had some swelling, so that's why he was...
What's the name?
Uh, this is Pinku.
Ah, he is the brat.
No, Durga's the brat. <laughs>
ये पिंकू है और पिंकू की चोट तो हील हो गई है, पर हमने इसकी कास्ट्रेशन भी कर दी है। हम रिलीज करने से पहले अगर कर, ये देखिए सुंदर के यही काम है ना, रिलीज करने से पहले अगर कास्ट्रेट कर सकते हैं तो कर देते हैं। कास्ट्रेशन के बाद थोड़ी स्वेलिंग आ गई है, हम लोग तो पेन किलर दे के कास्ट्रेशन करते हैं। खैर वो स्वेलिंग एक बार ही ठीक हो जाती है तो उसके बाद हम इसको रिफ्लेक्टिव कॉलर पहना के हम रिलीज कर देंगे।
He's looking excellent as well. This is, I know him as Bumpy, but
His name is not Bumpy, his name is Rohit.
look at that, how pretty.
Rohit का मैंने अभी हाल ही में वीडियो डाला था, आपको याद होगा। इसको भी दरात ही मारा था, अब ये भी काफी हद तक ठीक हो चुका है। देखिए अभी इस पे एक मक्खी बैठी हुई है। वैसे अब जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाएगी ये मक्खियां खत्म हो जाएंगी। अब वापस चलते हैं, शायद साहिल ने मटकों के एरिया में बछड़ों को मूव कर दिया होगा।
चलते हुए मैं आपको फटाफट इनसे मिलवा देता हूँ जो लोग आज हमसे पहली बार जुड़े हैं। ये बेबी है, बेबी हमारे साथ परमानेंटली रहती है। ये भी हमारी अडॉप्टेड गाय है। ये पीछे नैनो है, सड़ियल। हाय, ये राधा के बच्चे हैं। राधा हमारी पड़ोसन है और पैरावेट भी। ये जो मेरी तरफ आ रहा है ये किंग है। किंग मेरे पास कुछ खाने को नहीं है और कैमरा खाने वाली चीज़ नहीं है। और वो पीछे वूली है। ये जो ज़मीन है ना, ये हमें जो हमारे पीछे फिन्नू भैया रहते हैं उन्होंने हमें दे रखी है ताकि हम यहाँ पे इन गाय को चरा सकें, ताकि ये जो अडॉप्टेड गाय हैं ये बोर ना हो जाएं अपने छोटे से काउ शेड में। और अब ग्रीन हाउस भी हम अपनी नेक्स्ट फसल के लिए खूब तैयार करना हमने शुरू कर दिया है। इसमें कुछ पपीते भी उगे हुए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें ताला लगा है तो यहीं से दिखाता हूँ। जो पपीते उगे हुए हैं वो भी हम ट्रांसफ़र इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि पपीता जो है जब पाला पड़ता है फ्रॉस्ट तो बिल्कुल जल जाते हैं। तो एक बार सर्दियाँ कट जाएं फिर हम पपीते जो हैं वापस बाहर मूव कर देंगे। Okay, by the way I really appreciate your patience कि आप अभी तक मेरे ख्याल से 18-19 मिनट हो गए हैं मुझे बोल, बोलते हुए और अभी तक आप हमसे जुड़े हुए हैं, आप बोर नहीं हो गए। ये जो हमारे बेड्स हैं ना, पहले तो कूल में पानी नहीं आ रहा था, कूल एक इरिगेशन कैनाल जो होती है जिससे हम सिंचाई करते हैं, इसमें भी अब हम जॉई लगा देंगे। आप देखेंगे बीच में ये शहतूत का पेड़ लगा हुआ है, बीच बीच में हमने हाथी घास वहाँ लगा रखी है। तो ये चारे की व्यवस्था करना बहुत ही दिक्कत वाला काम होता है। तो लोग कहते हैं ना आप और अडॉप्ट क्यों नहीं करते। अब ये पंजाब नहीं है जहाँ पे आप हरा चारा खरीद सकते हो। इनफैक्ट तूड़ी जिसे भूसा कहते हैं वो भी हम पंजाब से ट्रक खरीदते हैं। हरा चारा हमें खुद उगाना पड़ता है। तो बड़े सारे कंस्ट्रेंट्स हैं अगर आपने ठीक से गाय पालनी है तो। ओह बाय the way ये पेठा है, ऐश गोल्ड, इसकी मिठाई बनती है। हम तो इसको खैर गाय को ही दे देते हैं, हमारे यहाँ तो ये अपने आप ही निकल आता है। मेरी आदत है कि जैसे बीज जो है ना मैं इधर उधर फेंकता रहता हूँ और अपने आप बड़ी सारी चीज़ें निकल आती हैं। तो it's always a pleasant surprise. एक सेकंड, दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई है, शायद ये लोग मूव कर रहे हैं। आहा, तो क्या वो काट रहा है मटको? ओ, साहिल के अनुसार मैं तुम्हारा शॉर्ट रियून कर रहा हूँ क्या? ओके,
चल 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 चल।
साहिल के अनुसार मटको इसे काटता है, लेकिन ए साहिल तूने पकड़ कैसे लिया फिर इसको? डर नहीं लग रहा तेरे को? अच्छा, तो, तो ये पैर में ही काटता है।
हाँ, याद अगर पाँव में काटता था।
मैं ईमानदारी से बताऊं तो मेरी मटकों से बड़ी कम इंटरेक्शन है, मेरी बछड़ों से सबसे ज़्यादा इंटरेक्शन रहती है और बेटी जी से।
It's like a parade.
Oh, jeez.
ये अब सारे बछड़े यहाँ पे हम इसलिए मूव कर रहे हैं क्योंकि इन, एक तो ये बिना माँ के हैं ना, तो इनकी इम्यूनिटी जो है सबसे कम रहती है, और बाकी जो फिर जानवर हैं, जो घायल जानवर हैं, उनसे इनको इन्फेक्शन का खतरा रहता है। तो अब ये अभी अच्छा है कि चलो मटकों की भी थोड़ी कंपनी हो जाएगी, वो यहाँ पे अकेला बेचारा बोर्ड ही था। मैं आपको एक बार फिर री इंट्रोड्यूस कर दूं, ये मुन्ना है जो कल आया है, चेस, लट्टू, मुझे इसका नाम भूल जाता हूं मैं, साहिल हर भाई जिसकी नाक पे मस्सा है, ये मोरिंगा है क्या? हाँ ये मोरिंगा है। टोफू, ये दीपक है ना, ये दीपक है, और ये पीछे कोलगेट, देवयानी, कोलगेट कहाँ है? ओके कोलगेट अभी पीछे ही है। मुझे लग नहीं रहा देवयानी बछड़ा है, जस्ट छोटी है ये, बछिया है लेकिन इसके अनुसार। ठीक है, thank you. आज का अपडेट काफी लंबा हो गया और नेक्स्ट वीक फिर मिलते हैं। बाय तुषार।